ट्रेडिंग उतना मुश्किल नहीं जितना हम लोगों ने इसको करके रखा है, बस आपको ज़रूरत है थोड़े से ध्यान की। मैंने इस पे बहुत बार आपको बताया है कि जैसे मार्केट शुरू होता है आपको सबसे पहले करना क्या होता है, लेकिन हमारा प्रॉब्लम है कि हमको हर रोज़ भूलने की आदत है। अगर हमने किसी दिन एक लॉस कर लिया तो हमें याद रहता है अच्छा ऐसा हुआ था, अगले बार मैं पक्का ऐसा नहीं करूंगा। लेकिन थोड़ी देर बाद या अगले दिन मार्केट में जैसा ही फिर से वैसा कुछ सिचुएशन बनता है, आप फिर से एक लॉन्ग ट्रेड, गलत ट्रेड ले लेते हैं और फिर आपका पैसा चला जाता है। तो ऐसे समय पे सबसे आसान ट्रेड करने का क्या तरीका होता है, मैंने बहुत बार आपको कहा है कि जैसे मार्केट में आपको सबसे पहले एक मोमेंटम आपको अगर दिखे, वो मोमेंटम कौन सा है, वो है आपका सबसे पहले होता है फाइव मिनट्स का कैंडल। आप उसको सबसे पहले मार्क करना सीखिए। अब कई बार होता है कि वो फाइव मिनट्स का कैंडल होने के बाद सेकंड कैंडल भी आपको एक ऐसा पोजीशन दे देता है जहां से मार्केट अपने आप के लिए एक रेजिस्टेंस फॉर्म कर लेता है। फॉर एग्जांपल, यहाँ पर दो कैंडल बनने के बाद मार्केट ने इस लाइन को एक रेजिस्टेंस के तौर पे इस्तेमाल किया। आप देखेंगे कि शुरुआत में तो मार्केट यहाँ से थोड़ा बहुत नीचे आया और फिर यहाँ से ऊपर चला गया। उसी तरीके से आप अगर जहाँ से इस कैंडल का सपोर्ट बना था, तो मैंने कई बार कहा है मार्केट अगर यहाँ से ट्रेड कर रहा और बाद में कभी भी 10 बजे के बाद 11 बजे के बाद मार्केट इस सपोर्ट का अगर क्रॉस करता है, यहाँ पे आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग एक सपोर्ट, बहुत स्ट्रॉन्ग एक आपको यहाँ पे ट्रेड मिलता है। सिर्फ इतना ही नहीं, आपको पता है जब मार्केट यहाँ से वापस अगर जाए और फिर से यहाँ से एंट्री करे तो बहुत बार, मतलब मैं कहूँ तो 10 में से 8 बार मार्केट यहाँ से और ज़्यादा ऊपर जाने की क्षमता रखता है। लेकिन आज ऐसा नहीं हुआ, कोई बात नहीं। लेकिन आप अगर सिर्फ इसी को ही देख ले कि मार्केट जब अपना शुरुआत में मार्केट का सबसे पहला जो कैंडल होता है वहीं पे अगर उसने कहीं पे एक सपोर्ट बना लिया, उस सपोर्ट को जब मार्केट अपने आप में ब्रेक करेगा तब आपको बहुत बड़ा पैसा मिलता है। यही चीज़ ऊपर की तरफ भी लागू होता है जब मार्केट अपने पहले रेजिस्टेंस को, लेकिन आप कहेंगे सर या तो बहुत ज़्यादा ऊपर गया है, नहीं, हाँ यहाँ पे ऊपर ज़्यादा नहीं गया है, उसका मेन कारण था 46,160। 160 अपने आप में ही एक, ये सिर्फ 160 से आप इसको ये मत समझिए कि 46,160 किसी भी जगह पे, चाहे वो 45 था या 44, 43, 42, ये 160 बड़ा स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस होता है। मार्केट अगर इसके नीचे खुलता है तो याद रखिए 160 उसके लिए एकदम ऐसा माउंट एवरेस्ट जैसा पहाड़ हो जाता है जिसको क्रॉस करना इतना आसान नहीं होता। पर हाँ, अगर मार्केट ऑल टाइम हाई पे है तो सेकंड सेशन में इसको क्रॉस करने की ताकत इसमें होगी, लेकिन किसी कारण से आज ही जा नहीं पाया। इसका आपको मैं और एक एग्जांपल देता हूं। अगर आप यहाँ पे 21 तारीख का देखते, ध्यान से देखिए, मार्केट ने यहाँ पे भी शुरुआत में दो कैंडल बनाया, दो कैंडल का एक हाई बनाया। अब इसको आप मार्क कर दीजिए जहां तक मार्केट पहुंचा और जहां से शुरू हुआ वहां से एक लाइन खींच दीजिए, बस इतना ही करना है। जहां से मार्केट शुरू हो रहा है, जो पहला कैंडल बन रहा है उसका हाई और लो मार्क कर लीजिए। मार्केट जब भी इसके नीचे आएगा आपको मार्केट पैसा देके जाएगा, इस बात को आप याद रखिए। और मार्केट जब इसी लाइन को, ये देखिए यहाँ से मार्केट नीचे आया और थोड़ी देर पहले मैंने आपको कहा जब ये वापस जाएगा तो भी आपको अच्छा पैसा देगा।
अब यहाँ से ट्रेड लेना आपके लिए उतना शायद आसान नहीं होगा, लेकिन मार्केट जब फिर से इस चैनल के अंदर जाएगा आप यहाँ से कॉल ट्रेड ज़रूर ले सकते हैं, जिसमें आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। आपको बस क्या करना है, आपको इस लाइन को फॉलो करना है। ये लाइन यहाँ पे आप एक ड्रॉ करना सीखिए। एक अगर मैं आपको यहाँ पे ड्रॉ करके बताऊँ तो ये इसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। बस आपको मार्केट का जो सबसे पहला वाला कैंडल, ये सपोर्ट देखिए, यहाँ पे बहुत बड़ा सपोर्ट मिल रहा है, तो हमने ये एक ड्रॉ कर दिया। अब मार्केट जब भी इस लाइन के नीचे आएगा, एक गिरावट आएगा, इस लाइन के ऊपर जाएगा तो आपको बुलिश ट्रेंड मिल जाएगा। फिर से देखिए, ये इसको कहते हैं false breakout, sorry false breakdown, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आया फिर यहाँ से ऊपर भाग गया, तो यहाँ पे छोटा स्टॉप लॉस आपका लग सकता है, लेकिन अगर तुरंत यहाँ से आप कॉल भी बाय करते हैं तो भी आपका फायदा हो जाता है। मतलब जो आपका स्टॉप लॉस अगर गया भी होगा तो यहाँ से तुरंत आपका फायदा भी हो जाएगा। एक आध दिन अगर हम और देख लेते हैं, अब देखिए यहाँ पर 20 तारीख का देखिए, समझने की कोशिश करिए 20 तारीख को क्या हुआ था। पहला कैंडल, दूसरा कैंडल, तीसरा कैंडल, तीसरा कैंडल ने अपना एक यहाँ पे रेजिस्टेंस ड्रॉ किया, बनाया, और ये हमारा पहला वाला कैंडल है। अब देखिए मार्केट, मैंने आपको क्या कहा, जब मार्केट अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा तो भी आपको बहुत अच्छा मूव मिलेगा। तो देखिए जैसे मार्केट ने अपना रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस कैसे हुआ ये पहले समझ लीजिए। जहां तक कैंडल ऊपर की तरफ जा रहा है और जहां पे रुक जाता है, समझ जाइएगा कि वो एक बड़ा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बन गया है। और उस रेजिस्टेंस को मार्केट जब ब्रेक करके ऊपर जाने लगेगा तो आपको यहाँ से बहुत बड़ा बुलिश ट्रेंड मिलेगा और उसका फ़ायदा कम से कम मार्केट आपको डेढ़ से दो गुना तो कर ही देता है जब मार्केट अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है। ये कई कबार होता ही है कि देखिए कहाँ से कहाँ तक पहुंचा, यहाँ से मार्केट ने यहाँ पे आपका ब्रेकआउट दिया 12 बजे से लेके धीरे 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 देखिए मार्केट कहाँ से कहाँ पहुंच गया। ये देखिए मार्केट यहाँ तक पहुंचा था, ये कितना है, 250 है। और कहाँ से ब्रेकआउट मार्केट को मिल रहा है, अगर आप इस रेंज को अगर आप ड्रॉ कर लेते हैं तो ये लगभग 750 के आसपास है। तो 750 से लेके 250 कितना बड़ा नंबर है ये, सीधा सीधा हम गिनने जाए तो 500 पॉइंट है ये। तो बैंक निफ्टी में 500 पॉइंट को कैप्चर करना, हाँ इसको इतना बड़ा कैप्चर मार्केट में इतना बड़ा होल्ड करके रखने में सबकी क्षमता नहीं होते, लेकिन हाँ 100 पॉइंट तो कर लेंगे आप, 500 ना करें 100 पॉइंट तो कर लेंगे। 100 पॉइंट भी करेंगे आपका 10 20 30 परसेंट तो आराम से निकल जाएगा अपने कैपिटल का। तो इस तरीके से मार्केट में हम चीज़ों को सीखते हैं और समझते हैं। एक दिन में नहीं होगा, दो दिन में नहीं होगा, लेकिन करते करते होगा। बस इस बात पे अपने आप पे विश्वास करिए। आप जितना हो सके ना तो बंद मार्केट में काम करने की कोशिश कीजिए। चालू मार्केट में दिमाग काम नहीं करता है, तब सिर्फ कॉल और पुट लेने की होड़ होती है। तो बेहतर होगा बंद मार्केट में इन सब चीज़ों को ठंडे दिमाग से देखिए और अगले दिन लाइन ड्रॉ पहले कर लीजिए, उसके बाद ट्रेड लेने में आपकी बहुत आसानी हो जाएगी। वीडियो अगर अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।